अब आप इनका रिजल्ट देखिए, इतने ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं दही भल्ले। अगर आपने ये रेसिपी एक बार ट्राई की तो आप इन दही भल्लों के मुरीद हो जाएंगे। आपको यकीन नहीं होता ना, आप ट्राई ज़रूर कीजिए। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है उमा रावत और स्वागत है आपका foodzlife में। परफेक्ट दही भल्ले बनाने के लिए हम दो दालों का इस्तेमाल करेंगे। 1 कप हम उड़द दाल लेंगे, जो धुली उड़द दाल आती है जिसमें छिलका नहीं होता, और उसी सेम कप से 2 कप हम मूंग दाल लेंगे। Two is to one ratio आपको रखना है मूंग दाल और उड़द दाल का। अब इस दाल को हम ओवरनाइट सोक करेंगे पानी के अंदर। काफ़ी खूब सारा पानी ऐड कीजिए और इसे भीगने छोड़ दीजिए रात भर के लिए। इस दाल को आप 4 घंटे में भिगाकर इस्तेमाल में ले सकते हैं। नेक्स्ट मॉर्निंग हमने दाल को अच्छे से वॉश कर लिया है 3 से 4 पानी के अंदर और अब हम इसे पीस लेंगे। एकदम स्मूथ पेस्ट बनाना है हमें इसका और पानी बहुत कम इस्तेमाल करना है। मिक्सी का एक जार ले लेंगे और इसके अंदर 2 चम्मच पानी ऐड करेंगे और इसे स्मूथ पीस लेंगे। यहाँ पर हमारा पेस्ट रेडी है। आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं, काफ़ी फाइन है। ये देखिए। अब हम इसे शिफ्ट कर लेंगे एक बड़ी परात के अंदर और अब हम इस दाल को फेंटना शुरू करेंगे। फेंटने के लिए हम अपने हाथों का इस्तेमाल करेंगे। अभी आप दाल का कलर देख सकते हैं, क्रीम कलर है और बहुत ही लूज़ दाल है, गीली है अभी। अब इस दाल को हम फेंटना शुरू करेंगे और सेम डायरेक्शन यानी कि एक ही दिशा में फेंटेंगे और इतना फेंटेंगे कि इसका कलर चेंज हो जाए और ये वजन में हल्की हो जाए। इसके अंदर हमें हवा भरनी है, इसीलिए हम इसे सेम दिशा में फेंटते हैं ताकि इसके अंदर हवा भर सके। जितना ही अच्छे से आप इसे फेंटेंगे, जितनी अच्छे से इसके अंदर हवा भरेगी, उतनी ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी दही भल्ले आपके बनकर तैयार होंगे। अब आप देख सकते हैं बैटर का कलर चेंज हो गया है और आप इसे हाथ में लेकर अगर गिराने की कोशिश करते हैं, उल्टा हाथ भी करते हैं, तो ये बैटर अपने आप गिर नहीं रहा है। इसका मतलब ये है कि हमारी दाल बहुत अच्छे से फेंट चुकी है। अब हम इसके अंदर कुछ फ्लेवर्स ऐड करेंगे। हम यहाँ पर कटी हुई, बारीक कटी हुई अदरक और हरी मिर्च ऐड कर लेंगे। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर डेवलप होगा हमारे दही भल्लों के अंदर। और वापस से इसे फेंट लेंगे। हमने इस दाल को टोटल 10 मिनट तक फेंटा है। यदि आप रेस्ट ले लेकर फेंटते हैं तो 10 मिनट लगेगा और यदि आप लगातार फेंटते हैं तो 5 मिनट में रेडी हो जाएगी। अब हमारी दाल फेंट कर रेडी है और अब बारी आती है कि हम इसे कैसे जांचें कि हमारी दाल अच्छे से फूल चुकी है या नहीं, हमारे दही भल्ले फूलेंगे या नहीं। तो आप पानी का कोई बर्तन लीजिए, इसके अंदर थोड़ा सा बैटर डालिए और अगर बैटर फ्लोट करता है यानी कि तैरने लगता है पानी के ऊपर ऊपर, तो आप समझ जाइए कि बैटर एकदम परफेक्ट फिटा है, इसके अंदर हवा भर चुकी है। अब फटाफट हम इसे तल लेंगे। तलने के लिए तेल मीडियम गरम कीजिएगा, उसके बाद इसके अंदर बैटर ऐड करेंगे। अब हाथ को थोड़ा गीला कर लीजिए ताकि बैटर हाथों में चिपके नहीं और उठा उठा कर ऐसे तेल में टच करते हुए बैटर को डालिएगा। चूँकि तेल ज़्यादा गर्म नहीं है, इसी टाइम आपको इसके अंदर ये भल्ले डालने हैं बना बना कर। और आप देख सकते हैं कि जब आप इसे तेल में टच कराकर बैटर को डालते हैं तो इनका शेप बिल्कुल गोल राउंड होता है। और अब हम कलछी से इनके ऊपर गरम तेल डालते जाएंगे। आंच को मीडियम रखेंगे, ना ही धीमा करेंगे और ना ही तेज़। मीडियम आंच पे इन्हें सुनहरा, हल्का सुनहरा होने तक तल लेंगे।
हम इन्हें दो राउंड में तलेंगे। जब इनका कलर कुछ ऐसा आ जाए तभी आप इन भल्लों को निकाल लीजिए। वापस से हम ये पकौड़ियाँ एक बार और फ्राई करेंगे। जब सारी पकौड़ियाँ रेडी हो जाएंगी, हलवाई यही तरीका अपनाते हैं दही भल्ले बनाने के लिए, तो हम वही तरीका आज अपनाएंगे। अब अगर आप हाथ नहीं लगाना चाहते हैं बैटर के अंदर तो आप चम्मच की सहायता लीजिए। चम्मच से कैसे बनाते हैं भल्ले आप देख सकते हैं। इस तरीके से आपने कुछ घुमाना है और तेल में डालते जाना है। तो ये तरीका भी ईजी है, बट हाथ से ईजी रहता है। हाथ को गीला कीजिए और बैटर को तेल में टच कराते हुए डालिएगा, तभी गोल राउंड शेप आएगा भल्लों के अंदर। इन्हें तल लेंगे और हल्का सुनहरा होने तक निकाल लेंगे। दोस्तों, अब तक की वीडियो में आप लोग एक चीज़ तो ज़रूर नोटिस कर रहे होंगे कि इन्होंने नमक नहीं ऐड किया या हींग नहीं ऐड की। जी हाँ, हमने नमक और हींग नहीं ऐड की है क्योंकि हम एक दूसरा तरीका अपनाने वाले हैं। एक भगोने में पानी लीजिए, इसे गुनगुना कीजिए और इसके अंदर नमक एक बड़ा चम्मच और हींग दो से तीन पिंच के करीब ऐड कीजिए। नमक और हींग हम इस पानी के थ्रू भल्लों के अंदर ऐड करने वाले हैं। ये बहुत ही पुराना और पारंपरिक तरीका है, इसे अपनाएंगे आज हम। तो वापस से हम पकौड़ियों को गरम तेल में डालेंगे। आंच को तेज़ रखेंगे यहाँ पर और तेज़ आंच पे पकौड़ियों को थोड़ा अलटते पलटते हुए ऐसा अच्छा सा सुनहरा कलर आने तक भून लेंगे। अब आप देख सकते हैं ये फ्राई हो चुकी है अच्छे से और अब हम इन्हें वापस निकाल लेंगे। बहुत ही कम समय लगता है जब इन पकौड़ियों को वापस से गोल्डन करना होता है। अब डायरेक्ट पकौड़ियाँ तेल से निकाल कर इस गुनगुने पानी के अंदर डालना है। ध्यान रखिएगा, पानी गुनगुना होना चाहिए, गर्म नहीं। इसे आधे घंटे के लिए यूं ही छोड़ देंगे पानी के अंदर ताकि हमारे भल्ले सॉफ्ट हो सके और तब तक हम दही की तैयारी कर लेते हैं। दही का एक पूरा पैक ले लिया है और इसे हम छानेंगे एक बोल के अंदर। एक स्ट्रेनर ले लेंगे ताकि दही हमारा इवनली स्मूथ हो सके। दही को मिक्सी के अंदर या फिर हैंड ब्लेंडर से मत फेंटेगा, वरना वो कंसिस्टेंसी नहीं मिलेगी जो हलवाई वाले दही भल्लों में आती है। अभी हम दही को हल्का सा मीठा करेंगे। तो इसको मीठा करने के लिए हमने एक चम्मच क्रिस्टल शुगर को गुनगुने पानी में घोल कर ठंडा किया, उसके बाद हम इसमें मिला लेंगे और चार से पाँच चम्मच पानी और ऐड करेंगे ताकि इसकी कंसिस्टेंसी कुछ ऐसी सेमी थिक फ्लोई कंसिस्टेंसी मिल सके दही की। तो दही हमारा रेडी है। अब हम पकौड़ियाँ देख लेते हैं। इन भल्लों को पानी में भीगते हुए 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। इसका साइज़ भी आप देख सकते हैं जस्ट डबल हो चुका है फूल कर। ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम इन्हें प्लेस करेंगे प्लेटर में। तो इन्हें हल्के से स्क्वीज़ करना है, बहुत ज़्यादा स्क्वीज़ नहीं करना है वरना इनका शेप बिगड़ जाएगा और इसके अंदर से सारी नमी निकल जाएगी। तो इन्हें हम प्लेस कर लेंगे एक प्लेटर में और अब हम इन्हें असेंबल करेंगे दही और चटनी के साथ। तो यहाँ पर हम पहले इसके अंदर वही तैयार किया हुआ दही ऐड करेंगे, उसके बाद हम इसके अंदर hari chutney ऐड करेंगे। जितनी चटनी की रेसिपीज़ है हमारे चैनल पे है, अगर आप बोलेंगे तो हम उनके लिंक ज़रूर प्रोवाइड करेंगे। तो ये है hari chutney और ये है सोंठ की चटनी। खजूर या फिर इमली की चटनी कोई भी आप इस पर ऐड कर सकते हैं, दोनों चटनी की रेसिपीज़ हैं। और यहाँ पर कुछ मसाला हमने घर पे तैयार किया हुआ ऐड किया है, जिसमें भुना हुआ जीरा, धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर, नमक है। तो इसे स्प्रिंकल करेंगे और तैयार है हमारे ठंडे ठंडे दही भल्ले। दही को हमने थोड़ा ठंडा कर लिया था फेंटने के बाद और अब इन्हें हम एंजॉय करेंगे।
अब आप इनका रिज़ल्ट देखिए, इतने ज़्यादा सॉफ्ट बने ये दही भल्ले। अगर आपने ये रेसिपी एक बार ट्राई की तो आप इन दही भल्लों के मुरीद हो जाएंगे। आपको यकीन नहीं होता ना, आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि ये रेसिपी बिल्कुल ओरिजिनल है, इजी है, हलवाई स्टाइल और ट्रेडिशनल है। आप इसे ट्राई करेंगे तो आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। Thank you for watching, have a great day.